दोस्तों अगर आप अपिस्टोप पर डिमेट अकаount ओपेंड करना चाहते हैं तो आजके सीप वडियो मैं आपको स्टेपपेंड स्टेप बताऊँगा कि कैसे अपिस्टोप पर डिमेट अकाउंड ओपेंड के जाता है इससे पहले मैं आपको बता दूँ कि इसमें क्या क्या documents कर जरुरत पड़ता है तो सबसे पहले आपके पास अधार कार्ड होना चाहिए इसके बाद mobile number और ये mobile number आपके अधार कार्ड से link होना चाहिए pen card, bank details और एक email ID अगर आपके पास ये 5 चीज़े हैं तो आप अपिस्टोक पर अपना email account open कर सकते हैं ये 5 चीज़े हैं तो आप पहले अधार कार्ड, pen card और bank details ले करके बढ़ जाईए और इस वीडियो को step by step follow करते जाईए आपका 5 मिनिट के अंदर अधान डिमेट account create हो जाएगा वीडियो को पुरा लाज तक ध्यान से देखते रहेगा चलिए आज का वीडियो सुरू करते हैं दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आपको आप stocks application को install कर लेना है इस application का link आपको इसी वीडियो के description में मिल जाएगा आप वहाँ से directly click करके play store से इस application को install कर सकते हैं जैसे यह application आपका install हो जाएगा इसके बाद आपके सामने यहाँ पर open का option मिलेगा यहाँ पर थोड़ी सी wait करना है installation होने तक इसके बाद आपको यहाँ open पर click कर लेना है जैसे यहाँ open पर click करेंगे यहाँ पर आपको create a new account का option मिल रहा है इस पर आपको click करना है अगर आपको एक नय आकाउंट create करना है तो simply यहाँ click किये इसके बाद यहाँ पर आपको अपना email id और mobile नंबर enter कर लेना है इसके बाद simply आपको send OTP पर click कर देना है इसके बाद आपके mobile नंबर पर एक OTP आएगा उस OTP को यहाँ पर इंटर कर लेना है जैसे आप OTP इंटर कर लेंगे इसके बाद Sign Up पर क्लिक कर देना है जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पर कुछ हिस्तर का इंटरफेस मिलेगा यहाँ पर आपको Pen Card और Ather Card का ज़रुत पढ़ने वाला है यह चीज बोल रहा है तो सिंपले आपको यहाँ पर Continue पर क्लिक कर देना है Continue पर क्लिक किए इसके बाद यहाँ पर आपको अपना Pen Card का नंबर और Date of Birth इंटर कर लेना है दोनों चीजे इंटर करने के बाद आपको Next पर क्लिक कर देना है इसके बाद यहाँ पर आपको अपने बारे में Details थोड़ा सदे देना है जैसे कि आपका Gender क्या है Male या फिर Female वो Select कर लिजे इसके बाद आपका Marital Status क्या है Single है या फिर Married वो Select कर लिजे इसके बाद आपका Annual Income क्या है आप सालाना कितना कमा लेते हैं एक लाख या एक लाख से कम या उससे ज़्यादा तो वो आप यहाँ पर Select कर लिजे इसके बाद Simply आपको नीचे की तरफ Scroll Down करना है Scroll Down करेंगे तो यहाँ पर पूछ रहा है इसके बाद आप यहाँ से Select कर लिजे कि आप Government Job में है Public Sector में है Businessman है Student है Retired है तो वो आप यहाँ पर से अपने हिसाब से Select कर लिजे इसके बाद यहाँ पर आपको पूछ रहा है Is Your Country of Tax Residency India तो यहाँ पर Simply आपको Yes पर क्लिक कर देना है इसके बाद आपको नीचे की तरफ और Scroll Down करना है फिर यहाँ पर Tax Spare Declaration आएगा इसको पढ़ करके इसे Check Box पर चेक कर देना है इसके बाद आपको Simply नीचे की तरफ Next पर क्लिक करना है Next पर क्लिक करेंगे इसके बाद यहाँ पर आप अपना Address देख लिजे अगर आपको यह Address सही है तो Yes, These Details are Correct पर क्लिक करके आगे बढ़ जाईए इसके बाद आपको इस Box में अपना एक Digital Signature कर लेना है Signature कर लेने के बाद आपको Next पर क्लिक कर देना है फिर यहाँ पर Camera का Access मांग रहा है Camera का Access देने के लिए Simply आपको नीचे की तरफ Next पर क्लिक कर देना है फिर आपका Camera On हो जाएगा यहाँ पर आपको अपना एक Photo क्लिक कर लेना है Photo अगर सही है तो आपको Simply Accept पर करना है क्लिक अगर आपका Photo सही नहीं आया है तो Take Another पर क्लिक कर सकते हैं तो चलिए मैं Accept पर क्लिक कर लेता हूँ इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं फिर से आपको यहाँ पर Next पर क्लिक कर देना है Next पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर Inter Bank Details पूछ रहा है तो यहाँ पर आपको अपना बैंक का DETRO दे देना है जैसे कि यहाँ पर आपको अपने bank में जो भी नाम है अपना नाम यहाँ पर इंटर कर दीजे इसके बाद IFSC code, bank account number इसके बाद फिर से आपको यहाँ पर bank account number इंटर करना है इसके बाद आपको अपने bank का type select कर लेना है account type कि आपका saving है या फिर current इसके बाद आपको simply next पर click कर देना है इसके बाद आपको अपना email id verify करना है तो यहाँ पर आप अपना email id इंटर कर लिजे इसके बाद आपको get otp पर click कर देना है इसके बाद आपके mail id पर एक otp आया होगा उसको यहाँ पर enter करके next पर click कर दीजे फिर यहाँ पर sign up for free यानि कि free में account खुल रहा है तो simply यहाँ पर आपको click कर देना है इसके बाद नीचे की तरफ आपको yes पर click करना है इसके बाद आपको फिर से यहाँ पर नीचे की तरफ next पर click करना है फिर आपको यहाँ पर second वाले option पर ही tick रहने देना है और simply आपको next पर click कर देना है make sure कि आपका अधार कार्ड mobile number से link होना चाहिए अगर link है तो simply आपको अधार OTP पर click कर देना है जैसे ही आप यहाँ पर click करेंगे आपको यहाँ पर e-sign now का option मिल रहा है आपको फिर से यहाँ पर e-sign now पर click कर देना है जैसे ही आप यहाँ पर click करेंगे आपके सामने nsdl का excite आ जाएगा यहाँ पर आपको इस check box पर click करना है इसके बाद आपको यहाँ पर अपना अधार कार्ड का number enter कर लेना है फिर आपको send OTP पर click कर देना है अब आपके अधार कार्ड से link mobile number पर एक OTP आया होगा उस OTP को यहाँ पर enter कर लेना है फिर आपको verify OTP पर click करना है जैसे आप यहाँ पर verify OTP पर click करेंगे इसके बाद यहाँ पर आपका application submit हो गया है यहाँ पर आप देख सकते हैं maximum 3 दिन का time लगगा generally 2 दिन में हो जाता है यहाँ पर आपको अपना download कर लेना है जो भी आपने form fill up किया है उसका आप यहाँ पर download link मिल रहा है इस पर आपको click करके download कर लेना है बाकी यहाँ पर आप देख सकते हैं 3-4 step एक दो दिन में complete हो जाएगा इसके बाद आपको login details आपके इसी email ID पर जो आपने अभी email ID इसमें दिया है उसी email ID पर और mobile number पर user ID और password दोनों आपको यहाँ पर मिल जाएगा तो फिलहाल अभी आपको कुछ नहीं करना है screen off कर दीजे यह वाला इसके बाद दो दिन के बाद जब आपका user ID और password मिल जाए तो वापस से आप इस application को open कीजिए इसके बाद आपको यहाँ पर उपर वाले नहीं बलकि login पर क्लिक करना है login पर क्लिक करेंगे इसके बाद आपको यहाँ पर user ID और password डाल देना है जो आपके mail ID और mobile number पर आया होगा डालने के बाद आपको sign in पर क्लिक कर देना है जैसे आप sign in पर क्लिक करेंगे आप अप इस stock के home page में इस तरह से login successfully हो जाएंगे तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा कि आप इस stock पर dimate account create करना कितना आसान है I hope कि इस वीडियो में आपको सब कुछ समझ में आ गया अगर फिर भी इस वीडियो से related कोई भी डाउट है तो नीचे comment section में पूछ सकते है वीडियो पसंद आया तो like से और चैनल को subscribe कर लिजे और अभी तक dimate account create नहीं किया है तो description में आपको इस application का link मिल जागा वहां से आप directly click करके play store से install कर सकते है वीडियो पूरा लावस तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तर तक के लिए जय हिंद जय भारत